नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल टेली खजाना में, मैं हूँ आपका यारों का यार होस्त राहूल भोच, चैनल को फड़ाफट सब्सक्राइब करें मुनबर फारुकी का चन्ने के टूर के बाद दोस्तों सिली गुडी में भी एक बहुती सुन्दर और जबरदस शो हुआ है जी हाँ, ये शो इतना सुन्दर इतना जबरदस हुआ है कि इसके audience review, audience public review सामने आने लग गए हैं फिर उसके बाद दोस्तों, यही शो को लेकर मुनबर फारुकी सीधा पहुचा दिली, दिली में दो दिन मुनबर फारुकी ने ये continuously शो किया और दोनों ही house full थे उसके बाद मुनबर फारुकी ने चैनने लिया और सीधा उड़कर पहुच गया दोस्तों, कहा चैनने बतला दिली से चैनने एक north एक south चैनने शो करने के बाद, और चैनने आपको बता दो दोस्तों, इतना बड़ा auditorium है वो मलंग गाना याद है आपको धूम थरीका, उतना ही बड़ा auditorium था और उसी auditorium में perform किया मुनावर फारुकी ने और उसकी वीडियो उसके stills सामने आए है, oh my god, it's all full सोचो मुनावर का क्या craze है, क्या बवाल है मुनावर तो मुनावर फारुकी का डोगरी टू नोवेर तो भाया सुपर डूपर हिट चला गया है और मुनावर फारुकी के अगर बात करें तो उसके बाद उसने सीधा सिली गुडी में चंप माला लेकिन एक चीज समझ में नहीं आ रहे क्योंकि वहां की audience कह रहे है कि दो गंटे ये मेरे जिन्दगी के सबसे शांदार गंटे थे विच मीन्स के मुनावर फारुकी ने अपने जो शो की टाइमिंग है तीन घंटो की मुनावर फारुकी डोगरी टू नोवेर तीन गंटे परफॉर्म करता है और ये उसने मुंबई में भी किया था दिल्ली में भी किया था चिन्ने का feedback नहीं आया दोस्तों उतना लेकिन ये सिली गुरी का आगया जहां पर लोगों ने ये post किया शोशल मीडिया पर कि भही मुनावर फारुकी के साथ बिताईए दो गंटे जिन्दगी के अब तक के सबसे बेहतरीन दो गंटों में से एक थे मुनावर की endless energy मुनावर की endless हसी जिस तरीके से उसने हमें हसाया गुदकुदाया वो amazing था और थोड़ा bit emotional भी कराया दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि अगर audience शायद हो सकता है time restriction हो और इसी वज़े से तीन घंटे वाला जो शो है समझे रहें उसको जो है दो घंटे में उसने chopped off कर दिया हो edit कर दिया हो खेल लेट सी देखें सिली गुडी से निकल चुका है मुनावर और अब एक दो तीन जियां एक दो तीन में होगा मुनावर का बवाल तो मैं भी आपको उसका feedback जरूर बताऊंगा आपको बस बने रहना है चैनल टेली खंसाना के साथ मुझे इचाज़ा दीजिए बाबाई